मानव इतिहास में आइजैक न्यूटन सबसे प्रभावशाली वैज्ञानिकों में से एक हैं, जिन्होंने विज्ञान और गणित की भिन्न शाखाओं में कई महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। सोलह में न्यूटन की किताब प्रिंसिपिया मैथमेटिका में सूत्रबद्ध किए गति के तीन नियम, थ्री लॉज ऑफ़ मोशन और गुरुत्वाकर्षण नियम, लॉ ऑफ़ ग्रेविटेशन, विविध प्रकार की प्राकृतिक घटनाओं को समझने के लिए गणित आधारित सटीक सिद्धांत प्रदान करते हैं। इन प्राकृतिक घटनाओं को वैज्ञानिक सदियों से समझने की कोशिश कर रहे थे और जब न्यूटन ने यह नियम प्रस्तुत किए तो वैज्ञानिकों ने झट इन्हें मान लिया, क्योंकि यह नियम सभी यांत्रिक वस्तुओं की गति के परिशुद्ध पूर्वकथन, प्रिडिक्शन देने में सक्षम सिद्ध हुए, चाहे वो एक पेंडुलम की लय हो या एक तोप के गोले का प्रक्षेप पथ या अपने ग्रहपथ में सूर्य की परिक्रमा कर रहे ग्रहों की चाल। मगर 19वीं शताब्दी के समाप्त होने तक मैक्सवेल और अन्य वैज्ञानिकों के प्रयास के द्वारा मुमकिन की गई बिजली और चुंबकत्व, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म के क्षेत्र में प्रगति भौतिकी में एकदम नई अवधारणाओं को सुलझाना और समझाना शुरू कर चुकी थी। मैक्सवेल ने सिद्ध कर दिया था कि प्रकाश एक किस्म का विद्युत चुंबकीय विकिरण, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है और वह अपने इस सिद्धांत के ज़रिए प्रकाश की गति की घोषणा भी कर चुके थे। किंतु न्यूटन द्वारा प्रस्तावित वेग और गति की संकल्पनाओं पर आधारित प्रयोग से पता की गई प्रकाश की गति कुछ परिस्थितियों में मैक्सवेल के आकलन से भिन्न थी। सिद्धांत और प्रयोग के इस अंतर ने भौतिक विज्ञान को एक गहरे संकट में डाल दिया। फिर 1905 में 24 वर्षीय एल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपना प्रसिद्ध विशेष सापेक्षतावाद सिद्धांत, स्पेशल थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी प्रकाशित की, जहाँ उन्होंने दर्शाया कि कैसे न्यूटन की गति के नियमों में कुछ बदलाव की ज़रूरत है। आइंस्टाइन के इस नए सिद्धांत ने न्यूटन की क्लासिकल मैकेनिक्स और मैक्सवेल का इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म सिद्धांत, भौतिकी की इन दो शाखाओं में जो मतभेद था, उसे सुलझा दिया। आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी ने एकदम नई संकल्पनाओं का खुलासा भी किया, जिनके कारण हमें समय और दो बिंदुओं के बीच की दूरी को मापने की जो हमारी समझ थी, उसको बदलना पड़ा। उदाहरणतः आइंस्टाइन के इस सिद्धांत के अनुसार अगर कोई वस्तु प्रकाश की गति या इस गति के आसपास यात्रा करती है तो उस वस्तु के लिए समय धीरे चलना चाहिए। अभी दुनिया इस अजीबोगरीब प्रस्ताव को समझने की कोशिश कर ही रही थी कि आइंस्टाइन ने न्यूटन द्वारा दिए दूसरे सिद्धांत, गुरुत्वाकर्षण का नियम, में भी कुछ संशोधन कर डाला। यह आइंस्टाइन ने किया 1910 से 1920 के बीच, जब उन्होंने अपना सामान्य सापेक्षतावाद सिद्धांत, जनरल थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी प्रस्तुत की। यह सिद्धांत आज ब्रह्मांड की उत्पत्ति के अध्ययन और विशाल गुरुत्वाकर्षण बल से संबंधित भौगोलिक घटनाओं को समझने का प्राथमिक साधन बन गया है।
आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी प्रकाशित होते ही इसको प्रयोग द्वारा कई बार सिद्ध कर दिया गया और 1920 तक सभी वैज्ञानिक इस सिद्धांत से सहमत थे। परंतु उनकी जनरल थ्योरी ऑफ़ रिलेटिविटी को प्रयोग द्वारा सभी परिस्थितियों में सिद्ध करने में कई दशक लग गए। साथ ही साथ इस सिद्धांत के कुछ पहलू अभी भी आधुनिक भौतिक विज्ञान की कुछ शाखाओं से मतभेद रखते हैं और आज यह मतभेद भौतिकी की सबसे बड़ी समस्याओं में एक है। आइंस्टाइन को ज्ञात था कि उनके इस सिद्धांत में कुछ मतभेद है और 1955 में मरते दम तक वे इन मतभेदों को सुलझाने में लगे रहे। पर चाहे कुछ भी हो, न्यूटन की तरह आइंस्टाइन के विचारों ने मानव ज्ञान में क्रांति ला दी और इन दोनों की बौद्धिक उपलब्धियों ने इन्हें आधुनिक दुनिया का सबसे प्रसिद्ध वैज्ञानिक बना दिया। इन दो महान हस्तियों की यह छोटी सी कहानी वैज्ञानिक विधि के एक महत्वपूर्ण पहलू को दर्शाती है, जो विज्ञान की हर शाखा में लागू होता है, चाहे वो भौतिकी हो या अभियांत्रिकी या जीव विज्ञान। वैज्ञानिक विधि यह आवश्यक बनाती है कि हम ऐसे सिद्धांत प्रस्तुत करें जिन पर निर्भर हम कुछ पूर्व कथन predictions कर पाएँ और फिर प्रयोग द्वारा जाँच करें कि क्या हमारे पूर्व कथन ठीक हैं या नहीं। चाहे कोई सिद्धांत सरल हो या जटिल, उस पर विश्वास तभी बनता है जब उस सिद्धांत पर आधारित पूर्व कथनों की पुष्टि हम अलग अलग प्रयोग कर बार बार कर पाते हैं। और फिर जैसे विज्ञान और प्रौद्योगिकी में प्रगति होती है, नए पहलू सामने आते हैं और यह नवीन आयाम अंततः पुराने सिद्धांतों की कमियाँ दर्शा देते हैं। जब कभी सिद्धांत और प्रयोग के निष्कर्ष में मतभेद का संकट आ जाता है, तब वैज्ञानिक उस सिद्धांत को अस्वीकार या उसे परिवर्तित करने में झिझकते नहीं, चाहे वो कितना ही सुस्थापित सिद्धांत क्यों ना हो। और वैज्ञानिक विधि को वो जितनी बार ज़रूरत हो, उतनी बार दोहराते हैं। सिद्धांतों की निरंतर पुष्टि कर उन्हें परिवर्तित करने की विधि ताकि और बेहतर पूर्व कथन गठित किए जा सकें, विज्ञान का यह आयाम ही इसे बाकी मानवीय प्रयासों से भिन्न बनाता है। वैज्ञानिक इतिहासकारों को लंबे समय से ज्ञात है कि इस लगातार प्रशिक्षण और स्थापित सिद्धांतों की अंततः विफलता constant testing and eventual failure of established theories विज्ञान की प्रगति के लिए अनिवार्य है और मानव की कुछ सबसे बड़ी खोज ऐसी ही विफलता के अंतराल में हुई है। एक सफल वैज्ञानिक बनने के लिए तुम्हें न केवल अपनी सोच तेज कर नए सिद्धांत प्रस्तावित करने पड़ेंगे, तुम्हें अपने हाथ भी मैले करने पड़ेंगे और अन्य लोगों के साथ काम भी करना पड़ेगा ताकि तुम प्रयोग द्वारा अपने प्रस्तावित सिद्धांत की पुष्टि कर पाओ।